आज का जो टॉपिक है marriage procession of Dara Shikoh ये दो पार्ट में मैंने डालना है। फ़र्स्ट पार्ट ये है और सेकंड पार्ट आपको तभी मिलेगा जब मुझे इस पर अच्छा सा एक रिस्पॉन्स मिलेगा। तो वीडियो पूरी देखिएगा और उसके बाद बताइएगा कि ये आपको कैसा लगा है। तो इसका जो आर्टिस्ट है वो हाजी मदनी है, स्कूल प्रोविंशियल ओध है और पीरियड जो है 1750 एडी है, medium tempera on paper, courtesy National Museum New Delhi. जो एन एम एन डी है, N for national, M for museum, N for new, D for Delhi. Description बहुत ही बड़े पैराग्राफ्स में बुक्स में देखने को मिलता है, लेकिन मेरी जो कोशिश है वो ये है कि आपको बहुत ही शॉर्ट में जो मैं आपको पॉइंट्स दे दूँ, ताकि जब आप बुक्स तो पढ़नी ही पड़ेंगी क्योंकि तभी आप पूरा पैराग्राफ लिख पाएँगे, तो उसमें पढ़ने में इजी हो जाए, थोड़ा पढ़ाई में इंटरेस्ट आ जाए। तो पेंटिंग दो तरह की मेनली fine arts में देखने को मिलती है, horizontal and vertical. This is the horizontal, this is the vertical. तो जो marriage procession of Dara Shikoh है वो वर्टिकल पेंटिंग है। इसके अंदर क्या है, चलिए बात करते हैं। Dara Shikoh is riding alert on decorated horse, his father on another. Main जो ये पॉइंट है इसके बारे में मैं आपको यही बता दूँ कि dara shikoh जो हैं वो राइडिंग कर रहे हैं, मतलब कि जो घोड़े पर बैठे हुए हैं और उनकी जो पोजीशन है वो एक अलर्ट पोजीशन है और हॉर्स कैसा है, वो डेकोरेटेड हॉर्स है। तो आप ध्यान देंगे, हर एक पॉइंट पे ध्यान देंगे। देखिए कोई भी पॉइंट अगर आप छोड़ते हैं तो अपना ही नुकसान होता है, क्योंकि यही वो चीज़ें हैं जो एग्ज़ाम आपके आंसर में, एग्ज़ामिनर आपके आंसर में सर्च कर रहा होता है। नहीं मिलते हैं तो उतने ही मार्क्स वो कम देता है, क्योंकि फालतू की बकवास वो is the M R to F from ये सब नहीं सर्च करता है एग्ज़ाम एग्ज़ामिनर आंसर में। वो सर्च करता है कि जो पेंटिंग है वो पेंटिंग के बारे में उन्होंने क्या जो मेन मेन चीज़ें उसकी हैं वो डाली हैं नहीं डाली हैं, क्योंकि बच्चा एक टीचर नहीं हो सकता, बच्चा एक कैचर हो सकता है कि वो उसने वो चीज़ें कैच की हुई हैं जो पेंटिंग में है या नहीं है। तो चलिए नेक्स्ट पॉइंट, बिहाइंड जो जो फादर हैं वो दूसरे मतलब घोड़े पे हैं। चलिए next point, behind the behind Dara Shikoh royal people on horses and some are on foot proceeding towards the bride's house. चलिए इस पॉइंट के लिए बात करते हैं। तो dara shikoh जो है वो रॉयल पीपल, dara shikoh के पीछे जो रॉयल पीपल्स हैं वो भी हैं और वो हॉर्स पर हैं और कुछ पैरों से बारात ब्राइड के घर की तरफ को जा रहे हैं। तो इस पॉइंट को अगर मैं एक फ़्लो में बताऊं तो ऐसा बताना चाहूँगी कि जो dara shikoh हैं उनके पीछे रॉयल पीपल्स जो हैं वो भी हॉर्स पर उनके पीछे जा रहे हैं एंड सम कुछ जो हैं वो पैरों से ब्राइड के घर की तरफ को जा रहे हैं। Large gathering of man and women is joyfully receiving बारात। ये भी चीज़ दिखाई गई है कि जो large number of man and womens हैं वो जॉयफुली रिसीविंग कर रहे हैं बारात को। तो इतना यहाँ तक शायद आ, मैंने बहुत अच्छे से क्लियर कर दिया होगा। Some peoples are carrying candles in their hand. Last point of first part कि जो पीपल्स हैं कुछ उन्होंने कैरिंग कर रहे हैं, वो क्या कर रहे हैं, कैंडल्स इन देयर हैंड्स। तो ये first part over, second part के लिए वेट कीजिए।